Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Geography का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए Geography सब्जेक्ट का, जो हमने एक न्यू चैप्टर की शुरुआत करना है दोस्तों आज, जिसका नाम है चैप्टर नंबर सेवन। यानी कि आज के दिन आपका एक फ्रेश चैप्टर हम शुरुआत करने जा रहे हैं जिसका नाम है soil. अब दोस्तों soil, ये चैप्टर के बारे में क्या मैं आपको बताऊं यार, ये चैप्टर का नाम सुन के ही आपको कुछ आइडिया मिल जाएगा कि इस चैप्टर के अंदर हम लोग को soil और उसके रिलेटेड बहुत सारी चीजें, जैसे soil के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, soil का फॉर्मेशन सबसे पहली बात कैसे होता है आपको जानना पड़ेगा कि soil कैसे बनता है। हम जो मिट्टी बोलते हैं जिसको, तो मिट्टी क्या पहले से ही आ गया था क्या? जब दुनिया बनी थी तब पहले से मिट्टी आ गई थी क्या? नहीं। तो ऐसी बहुत सारी चीजों जो है आपके मन में जो सवाल होंगे उसका जवाब आज मैं आपको इस वीडियो के थ्रू देने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देख लेना। तो आज हम लोग इस चैप्टर की शुरुआत करेंगे, पहला लेक्चर देखने वाले हैं जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होगा। एंड साथ ही में दोस्तों आप प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स वहां पे पूरा कंप्लीट है, साइंस मैथ्स जितने भी है सब कंप्लीटेड है। अगर आपने हमें इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो आप, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमारे बाकी के दो channel J R talks and J R vlogs, उसको भी जाके सब्सक्राइब कर सकते हो। ठीक है, शुरुआत करेंगे आज की इस वीडियो की। सबसे पहले मैं soil के बारे में थोड़ा सा फ्लैशबैक में लेके जाऊंगा और आपको बताऊंगा कि देखो हमारी दुनिया बनी कैसे थी। आपको पता था, अगर हम साइंस के अकॉर्डिंगली बात करें, बिग बैंग थियरी हुई थी एंड बिग बैंग थियरी के अकॉर्डिंगली सोलर सिस्टम का फॉर्मेशन हुआ था। तो जब अर्थ बना था, हमारा जब पृथ्वी था, तो उस टाइम पे जो पृथ्वी था वो एक आग का गोला था, यानी कि इतना हीट था, इतना हीट था कि नॉर्मली जितना सन जितना गर्म है ना आज के डेट में, समझ लो उतना ही गर्म हमारा, उससे ज्यादा गर्म हमारा अर्थ था एक टाइम पे, हमारा पृथ्वी उससे भी ज्यादा गर्म था। लेकिन धीरे धीरे क्लाइमेटिक चेंजेस हो गए, धीरे धीरे कूल डाउन होता गया अर्थ, एंड जैसे वो कूल डाउन होते गया, वो सेटलमेंट होते गया उसमें, एंड सेटलमेंट होने की वजह से उसमें बहुत सारे रॉक्स का फॉर्मेशन हुआ। रॉक्स मतलब क्या होता है, चट्टान जिसको बोलते हैं आज के डेट में, पहाड़। जैसे आपने कहीं पे भी माउंटेन आप जाओगे, माउंटेन इलाके में जाओगे तो आपको बहुत सारे पहाड़ के ऊपर ना ऐसे रॉक्स दिखेंगे, चट्टान देखने मिलेंगे। तो वो जो चट्टान होता है, रॉक जिसको बोलते हैं, वही रॉक के वेदरिंग होने के वजह से आपने, अगर मैं आपको ये वर्ड अगर बताऊं वेदरिंग ऑफ रॉक्स, शायद आपने सुना होगा, अभी तो आप छोटे स्टैंडर्ड में हो तो शायद आप जानते होंगे कि नहीं पता नहीं, लेकिन एक वर्ड होता है जिसको हम लोग बोलते हैं वेदरिंग ऑफ रॉक्स। यानी रॉक्स जो होते हैं, रॉक्स का मतलब तो आपको पता है चट्टान, वेदरिंग का मतलब होता है टूटना, टूट के बिखरना। तो वेदरिंग ऑफ रॉक्स का एक्चुअल में मीनिंग हो जाएगा कि जो रॉक्स होते हैं, बड़े बड़े चट्टान होते हैं, जब वो टूटते हैं, टूट के बिखरते हैं, तो वही धीरे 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 कन्वर्ट हो जाते हैं और क्या बन जाता है दोस्तों, उसी चीज का बन जाता है soil. और यही है हिस्ट्री किसका, फॉर्मेशन ऑफ the soil का। soil कैसे बनता है इसका एक हिस्ट्री मैंने छोटा सा एक लैंग्वेज में मैंने आपको बताने की कोशिश की थी। ठीक है, तो नॉर्मली अगर बात करें कि कोई भी रॉक जो होता है उससे मिट्टी बनती है, लेकिन हर एक टाइप का रॉक से अलग अलग प्रकार की मिट्टी बनती है और अलग अलग टाइप के रॉक से, ठीक है, अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशन से उससे भी अलग अलग टाइप की मिट्टी बनती है। तो वो मिट्टी कैसे बनती है, इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, वो सभी चीज हम इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो जो पेरेंट रॉक होता है, अगर इसकी बात करें तो क्लाइमेट जहां पे भी है वो, जहां यानी कि जो भी रॉक वहां पे है जिसको हम लोग पेरेंट रॉक बोलेंगे। पेरेंट रॉक मतलब सबसे पहले जो रॉक आया था, सबसे पहले जो रॉक होगा, चट्टान जो होगा पहले से ये वहां पे, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, पेरेंट रॉक बोलेंगे। तो पेरेंट रॉक के वजह से soil बन रहा है। क्या बन रहा है? पेरेंट रॉक के वजह से soil बन रहा है। लेकिन वो soil बनने के पीछे एक प्रोसेस है, वो प्रोसेस किसके ऊपर डिपेंड करेगा? There are so many factors. अब वो फैक्टर्स क्या क्या हो सकते हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे। यानी कि एक चट्टान से एक पत्थर के टुकड़े, बड़े से पत्थर के टुकड़े के वजह से मिट्टी बन रहा है, लेकिन उसके पीछे बहुत सारे उसके फैक्टर्स रहेंगे। तो there are so many factors. जैसे कि अगर हम कुछ फैक्टर्स की बात करें कि पेरेंट रॉक किस प्रकार का है, ये भी खुद ही एक फैक्टर है। उसके अलावा बात करें उस रीजन का जहां पे वो प्रेजेंट है, साउथ में प्रेजेंट है, नॉर्थ में प्रेजेंट है, तो हर एक जगह रीजन तो क्लाइमेटिक कंडीशन अलग होता है, तो उस रीजन का क्या फर्क पड़ेगा, यानी रीजनल क्लाइमेट के हिसाब से। फिर अगर हम बात करें जो बायोटिक मटेरियल है आसपास वो कैसा प्रेजेंट है उसकी बात करेंगे, टाइम के हिसाब से बात करेंगे। यानी इतने सारे फैक्टर्स है जो इस पेरेंट रॉक को soil में कन्वर्ट करने के लिए मदद करते हैं, तो वही हम लोग देखने वाले हैं। तो हम लोग का एक टॉपिक यहां से शुरू हो रहा है, that is factors necessary for the soil formation. Soil को बनाने में, soil को फॉर्मेशन करने के, और ये कोई एक मैनमेड प्रोसेस नहीं है, हम खुद बनाते हैं क्या soil को मिट्टी बना सकते हैं क्या नहीं, ये ऑटोमेटिकली नेचर से होता है, ये नेचर से अपने आप मिट्टी बन जाता है। आप दुनिया में कहां पे भी चले जाओ आपको मिट्टी दिखेगी, वो मिट्टी कहां से बना, अपने आप बना है, कहीं से कोई उठा के नहीं लाया है, जाके दूसरे प्लानट से लेके आया, जेसीबी से खुदाई करके लेके आया और अर्थ के ऊपर डाला, ऐसा कुछ नहीं, ये ऑटोमेटिकली होता है नेचर द्वारा। तो क्या उसका फैक्टर्स हो सकते हैं, ठीक है ना, फैक्टर्स क्या क्या हो सकते हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो फैक्टर्स नेसेसरी, क्या जरूरी है, factors necessary for soil formation, soil को बनने के लिए कौन कौन से फैक्टर्स की जरूरत है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो फैक्टर यहां पे मैं मानता हूं वो है दोस्तों पेरेंट रॉक, यानी कि कौन से टाइप का रॉक है, ठीक है ना, पेरेंट रॉक कौन से टाइप का है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। तो पेरेंट रॉक की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे कि कितना उसके अंदर हार्डनेस है। देखो अभी रॉक जो होगा, चट्टान जो होगा वो भी अलग अलग टाइप के होते हैं कि कोई रॉक ऐसा होता है जो थोड़ा नरम होता है, कुछ रॉक ऐसे होते हैं जो पोरस होते हैं यानी उसके अंदर बहुत सारे गैप्स होते हैं, कुछ रॉक ऐसे होते हैं बहुत हार्ड होता है। तो नॉर्मली पेरेंट रॉक अगर बहुत ज्यादा हार्ड है, यानी कि बहुत ज्यादा उसके अंदर क्या है दोस्तों, हार्डनेस है, अगर हम बात करें तो हार्डनेस के वजह से और साथ ही में उस पर्टिकुलर रीजन का क्लाइमेट के वजह से यहां पे क्या होता है, वो टूटने लगता है। क्योंकि आप एक नॉर्मल तौर पे आप सोचोगे एक बड़ा सा चट्टान है समझ लो, वो कभी ना कभी टूटेगा। क्यों टूटेगा? क्योंकि गर्मी बहुत ज्यादा है, सन का रेस उसके ऊपर पड़ रहा है तो उसके अंदर क्रैक्स डेवलप हो जाएंगे, ये सब चीज आपको पता होगा शायद। तो क्रैक्स डेवलप हो जाएंगे, दरार डेवलप हो जाएंगी, फिर जब बारिश का सीजन आएगा तो पानी उसके अंदर घुसेगा, एंड जैसे जैसे पानी उसके अंदर घुसेगा वो धीरे धीरे क्रैक और बड़ा होते जाएगा, धीरे धीरे अंदर से वो खोखला होते जाएगा, कमजोर होते जाएगा, एंड धीरे धीरे बड़ा बड़ा चट्टान जो है वो टूटना शुरू करेगा, टूट के वो नीचे गिरना शुरू करेगा, पहाड़ों से नीचे गिरना शुरू करेगा, एंड टूटते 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 बड़े से छोटे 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 होते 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 एक टाइम आएगा ऐसा कि पूरा नीचे तक आ जाएगा और वो मिट्टी में कन्वर्ट हो जाएगा। इस प्रकार से चीजें होती हैं। तो यहां पे जो पेरेंट रॉक का जो फैक्टर हम लोग बात कर रहे हैं, इसमें क्या जरूरी है कि कितना हार्ड है वो, कितना ज्यादा हार्ड है, कितना ज्यादा उधर पे क्लाइमेटिक कंडीशन है। और जो रॉक होता है, जो चट्टान होता है, वो एक पाउडरी मटेरियल में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मैंने आपको बताया कि बहुत सारे टाइप के रॉक होते हैं। तो एक रॉक का नाम है यहाँ पे बसाल्ट रॉक, ये शायद आपने सुना होगा। There are so many types of rock, basalt rock, sedimentary rock, igneous rock, ये शायद आपने बहुत पहले के स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा। तो basalt rock is the type of a rock, और ये जनरली कहाँ पाया जाता है? बसाल्ट रॉक जो है ये महाराष्ट्र में डेक्कन प्लेट्यू में पाया जाता है। कहाँ पे? आपको पता है हमारा महाराष्ट्र में डेक्कन प्लेट्यू है, ठीक है, ये महाराष्ट्र में पाया जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, महाराष्ट्र डेक्कन प्लेट्यू में ये बसाल्ट रॉक को पाया जाता है, यानी कि उसका क्लाइमेटिक कंडीशन अलग होगा, इसके लिए बसाल्ट रॉक से जो मिट्टी बना वो डेक्कन प्लेट्यू में पाया जाता है महाराष्ट्र में। वही अगर हम बात करें तो ये जो बसाल्ट रॉक है जो डेक्कन प्लेट्यू में पाया जाता है महाराष्ट्र में, इस रॉक जब वेदरिंग करता है अपने आप को, जब ये बसाल्ट रॉक का क्या होता है दोस्तों, वेदरिंग होता है, ठीक है ना, जो मैंने लिखा था, कहाँ गया वेदरिंग, वेदरिंग जब होता है मतलब वो टूट के जब बिखरने लगता है तो ऑब्वियसली वो क्या हो जाएगा, मिट्टी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो वो कौन सी मिट्टी में कन्वर्ट होता है, तो ये जो बसाल्ट रॉक है ये ब्लैक soil में कन्वर्ट होता है आफ्टर द वेदरिंग, यानी कि ये बसाल्ट रॉक कन्वर्ट हो जाएगा ब्लैक soil में। आपको पता है आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाओ, चलो दुनिया जाने जो हमारे इंडिया में भी आप अलग अलग जगह पे जाओगे तो कहीं पे आपको एक लाल मिट्टी देखने मिलेगी, रेड soil, साउथ साइड जाओगे कहीं पे आपको ब्लैक soil देखने मिलेगा, ब्लैक मिट्टी, एकदम काला नहीं है, बाल जैसा काला नहीं, थोड़ा सा ब्राउनिश कलर का रहता है, लेकिन उसको हम लोग ब्लैक soil बोलते हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार के कई सारे टाइप के सॉइल्स जो होते हैं हमें हमारे पूरे इंडिया में देखने मिलते हैं। तो वो क्यों डिपेंड करता है, पत्थर तो एक ही है, रॉक तो एक ही टाइप का होगा ना, लेकिन वो उस टाइप के रॉक के वजह से जो मिट्टी का फॉर्मेशन हुआ वो अलग अलग हुआ, एंड उसके पीछे क्या फैक्टर था, उसका हार्डनेस कितना है और वहां पे क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा है, इसके वजह से वहां पे फर्क आया, ठीक है। और ये soil को ना हम लोग रेग्यूर soil के नाम से भी जानते हैं, ये ब्लैक soil को रेग्यूर soil के नाम से भी जाना जाता है, तो आपको याद रखना। आप कैसे याद रखोगे, बहुत सिंपल तरीका है, B for basalt, B for black, तो बसाल्ट रॉक से बसाल्ट soil बन रहा है या फिर रेग्यूर soil बन रहा है, इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हो, ठीक है। साथ ही में कुछ रॉक ऐसे भी होते हैं जिसका नाम है ग्रेनाइट रॉक, आपको आपने ये भी नाम सुना होगा, ग्रेनाइट रॉक। तो जो ग्रेनाइट रॉक होते हैं दोस्तों, इससे अगर हम बात करें तो इस टाइप के इस इस टाइप से भी एक soil बनता है जिसको हम लोग बोलते हैं रेड soil, ठीक है ना। आपने रेड soil का तो नाम सुना होगा, लाल मिट्टी एकदम लाल कलर की होती है, नॉट एकदम एग्जैक्टली हाँ लाल खून वाला लाल नहीं, थोड़ा सा मतलब आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है ना। एकदम लाल हम बात करें तो आपके मन में तो एकदम लाल आएगा, वैसा लाल मिट्टी नहीं होती, थोड़ी सी रेडिश कलर की होती है, ब्राउनिश रेडिश कलर, ठीक है। तो ये रॉक जो होता है ग्रेनाइट रॉक, इससे जो मिट्टी बनता है वेदरिंग होने के बाद, तो ये रेड soil बनता है। और ये जनरली कहाँ पाया जाता है, ये पाया जाता है साउथ इंडिया में। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला कि आप नॉर्थ इंडिया में जाओगे तो अलग टाइप का soil मिलेगा, साउथ इंडिया में रेड soil दिखेगा, महाराष्ट्र में आपको बसाल्ट रॉक की वजह से ब्लैक soil दिखेगा। इस प्रकार से बहुत सारी चीजें मिलती है, ठीक है। तो ये था हमारा सबसे पहला फैक्टर पेरेंट रॉक। उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में बहुत ही अच्छी तरीके से आ गया होगा। सेकंड पॉइंट के ऊपर जाएंगे। सेकंड फैक्टर क्या है इसका, जो कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किया क्लाइमेट के बारे में। तो सेकंड जो है वो है हमारा रीजनल क्लाइमेट, उस रीजन का, यानी जहां पे भी वो रॉक है, यहाँ पे जहां पे मिट्टी फॉर्मेशन हो रहा है, उस रीजन का क्लाइमेट क्या है, कैसा है क्लाइमेट, इसके ऊपर भी हमारा जो फैक्टर है वेदरिंग ऑफ रॉक्स का, ये डिपेंड करता है। तो जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर बात करें, ये बहुत ज्यादा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो soil फॉर्मेशन में हेल्प करता है। और हम सब जानते हैं कि जो वेदरिंग होता है ये सबसे पहला स्टेप है, क्योंकि जो जो मिट्टी बनता है और वेदरिंग जो होता है उसके बीच में एक बहुत बड़ा गैप होता है। वेदरिंग जब होता है तो लगभग हजारों साल के बाद जाके वो मिट्टी बनता है। ऐसा नहीं है कि टूट के गिरा और पांच मिनट के अंदर मिट्टी बन गया, ऐसा नहीं होता है।
हजारों हजारों साल लग गए। आपको पता है हमारा पृथ्वी कितना साल पुराना है, लगभग करोड़ों करोड़ों साल पुराना हमारा पृथ्वी है। उसके ऊपर जब चट्टान बने होंगे करोड़ों साल पहले, तब जाके आज के डेट में वो मिट्टी में कन्वर्ट हुआ है। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बात कर रहा हूं? यानी कि लगभग हजारों लाखों साल लग गए हैं उस बड़े बड़े चट्टान जो थे हमारे अर्थ के ऊपर पहले के जमाने में, वो धीरे धीरे कन्वर्ट होके टूटते टूटते वेदरिंग ऑफ रॉक्स होते होते वो आज के जाके आज के डेट में जाके वो soil बने हुए हैं। तो ये चीज आपको समझ के लेना है। और जो क्लाइमेट है उसमें एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कहीं पे क्लाइमेट बहुत ज्यादा गर्म है, कहीं पे क्लाइमेट बहुत ज्यादा ठंड है, तो उसके वजह से जो मिट्टी बनती है, जो वेदरिंग ऑफ रॉक्स होता है, उसका प्रोसेस भी अलग अलग हो जाता है, उसके अकॉर्डिंगली वो चेंज होता रहता है। ठीक है, तो क्लाइमेट डेंसिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसीलिए आप देखोगे कि समझ लो एक ही टाइप का रॉक, अगर समझ लो आप सिर्फ बसाल्ट रॉक भी ले लोगे, एक ही टाइप का रॉक लोगे और उसको अलग अलग लोकेशन पे रखोगे, अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशन के अंदर रखोगे, तो उससे जो मिट्टी बनेगी वो भी अलग अलग बनेगी। इससे एक चीज क्या पता चला दोस्तों, इससे ये पता चला कि भले ही पत्थर रॉक जो होगा वो हर जगह अलग अलग नहीं होगा, सेम ही टाइप का होगा, लेकिन अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशन होने के वजह से उसमें जो मिट्टी बन रही है, उस रॉक के वजह से जो मिट्टी बन रही है वो अलग अलग बन रही है। क्यों अलग अलग थी? पत्थर तो एक ही था, चट्टान तो एक ही थी, रॉक तो एक ही थी, तो रॉक एक ही है लेकिन मिट्टी अलग अलग बन रही है। क्यों अलग अलग बन रही है? Because of the climatic condition. क्योंकि एक ही रॉक के ऊपर अगर अलग अलग तरीके से क्लाइमेटिक कंडीशन अप्लाई किया जाए तो हो सकता है उसका रिजल्ट जो आएगा, यानी जो मिट्टी बनेगी वो अलग अलग टाइप की बनेगी। ठीक है, तो नॉर्मली ड्राई क्लाइमेटिक कंडीशन जो होता है, अगर आप हम बात करें यहाँ पे, तो डेक्कन प्लेट्यू में वेदरिंग ऑफ रॉक्स जो होता है, वेदरिंग ऑफ बसाल्ट रॉक जो होता है, उसके वजह से क्या होता है, ब्लैक soil बनता है। क्यों ब्लैक soil बनता है? क्योंकि वहां पे क्लाइमेटिक कंडीशन बहुत ड्राई है। यहाँ पे भी आप देखोगे maharashtra में तो क्लाइमेटिक कंडीशन काफी ज्यादा ड्राई है। वही आप वेस्टर्न सह्याद्री रीजन में जाओगे तो वहां पे जो क्लाइमेटिक कंडीशन होता है थोड़ा सा क्या होता है, ह्यूमिड होता है। ठीक है ना, ह्यूमिड, ये आप जानते होंगे, थोड़ा सा क्लाइमेटिक कंडीशन क्या होता है, ह्यूमिड होता है। And because of that humid climatic condition होने की वजह से वहां पे जो सॉल्ट बनता है बसाल्ट रॉक से ही, अब देखो maharashtra में बसाल्ट रॉक है तो बसाल्ट रॉक से यहाँ पे ब्लैक soil बना। क्यों? क्योंकि डेक्कन प्लेट्यू में जो क्लाइमेटिक कंडीशन था क्या था, ड्राई था, सूखा था। तो ड्राई क्लाइमेटिक कंडीशन होने के वजह से क्या बन रहा है, ब्लैक soil बन रहा है। लेकिन वही बसाल्ट रॉक अगर वेस्टर्न सह्याद्री में रहेगा तो वेस्टर्न सह्याद्री में जो जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो ह्यूमिड है, तो ह्यूमिड होने की वजह से वहां पे जो soil बन रहा है वो लेटरिटिक soil बन रहा है। यानी कि एक ही रॉक से, बसाल्ट रॉक से ही एक जगह ब्लैक soil बना। कहां पे ब्लैक soil बना? डेक्कन प्लेट्यू में। डेक्कन प्लेट्यू में ब्लैक soil बना। वही अगर हम सह्याद्री रीजन की बात करें तो वहां पे क्लाइमेटिक कंडीशन ह्यूमिड था, इसी के लिए कौन सा टाइप का soil बना, लेटरिटिक soil बना। यानी कि कितना ज्यादा फर्क है क्लाइमेटिक कंडीशन के वजह से बहुत सारी चीजें हो जाती है। और ये जो ह्यूमिड कंडीशन के होने की वजह से ये जो लेटरिटिक soil बन रहा है ये बिकॉज ऑफ लीचिंग बन रहा है। एक लीचिंग एक प्रोसेस होता है, उसके वजह से ये लेटरिटिक soil जो है वो बन रहा है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। थर्ड फैक्टर की अगर हम बात करें, तीसरा फैक्टर हमारे लिए है बायोटिक मटेरियल। अब बायोटिक मटेरियल बोलो, बायोटिक कंपोनेंट बोलो, ये एग्जैक्टली क्या होता है और इसका क्या फर्क पड़ता है हमारे फॉर्मेशन के ऊपर, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। बायोटिक मटेरियल की अगर हम बात करें, बायो मतलब क्या होता है? बायो का मतलब क्या होता है? लाइफ, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म का भी एक रोल है क्या? ये जो चट्टान बन रही है, चट्टान से मिट्टी बन रहा है, रॉक से soil बन रहा है, वेदरिंग ऑफ रॉक्स हो रहा है, तो क्या इसमें कहीं एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का हाथ है क्या? यस, हमारा हाथ नहीं है, ह्यूमन बीइंग का हाथ नहीं है, but there are so many other living organisms which do participate in the formation of the weathering of rocks. क्या होता है उसमें देखो, सबसे पहली बात, जब चट्टान जब टूटते हैं, वेदरिंग होते हैं, टूट टूट के जब नीचे आते हैं, बिखरते हैं, छोटे छोटे टुकड़े होते हैं, तो उसमें एक चीज अगर आप सोचोगे तो वो जो पाउडर मटेरियल होता है वो डायरेक्टली soil में कन्वर्ट हो जाता है क्या तुरंत? नहीं। पाउडर मटेरियल जो होता है और soil जो होता है ये दोनों अलग अलग चीज है। पहले जब वेदरिंग ऑफ रॉक्स होता है, जब टूट टूट के चट्टान गिरता है तो एक पाउडर में बन जाता है, लेकिन वो पाउडर मिट्टी नहीं होती है। मिट्टी कब बनती है? जब उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मिक्स होता है जिसको बोलते हैं ह्यूमस। क्या होता है दोस्तों ह्यूमस? ये ह्यूमस एक ऐसा चीज है, ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। ह्यूमस क्या होता है? इसमें आ जाते हैं आपके various types of living organism, जैसे कि डेड डिकेड ऑर्गेनिक मैटर, जैसे कि कुछ जानवर हैं, ठीक है ना, आपका वेस्ट मटेरियल जो होता है उनका, उनके बॉडी से जो वेस्ट निकल जाता है, ठीक है, जैसे हम लोग सुबह सुबह हमारा वेस्ट प्रोडक्ट निकालते हैं वॉशरूम में जाके, वैसे जानवर लोग भी अपना वेस्ट प्रोडक्ट निकालते हैं, लेकिन वो वॉशरूम नहीं जाते हैं, वो लोग कहीं पे भी जंगल में या फिर कहीं पे भी पहाड़ों में जहाँ पे भी वो रहते हैं वहाँ पे अपना वेस्ट मटेरियल निकाल देते हैं, यानी कि कहीं ना कहीं उसी लेयर जमीन के ऊपर ही वो वेस्ट प्रोडक्ट होता है। सूखी पत्तियाँ, ठीक है ना, कुछ अलग चीज़ें, कुछ सड़ी हुई आ, समझ लो पत्तियाँ, कुछ सड़े हुए ब्रांचेस, टुकड़े, फ्रूट्स के टुकड़े, फल के टुकड़े, जो भी है, मतलब इस प्रकार के बहुत सारी चीजें होती हैं। तो जब वो वेदरिंग ऑफ रॉक्स टूट टूट के जब नीचे आ जाता है तो जो पाउडरी मटेरियल होता है वो इन ह्यूमस के साथ जाके क्या हो जाता है, मिक्स हो जाता है, and it will takes 1000 year maximum, minimum बोल सकते हो आप लोग, यानी कि लगभग 1000 साल लग जाता है। यानी कि एक बात यहां पे कही हुई है बहुत अच्छी तरीके से कि it will take 1000 year to convert a rock into a soil, यानी कि वेदरिंग ऑफ रॉक्स होते होते soil में कन्वर्ट होते होते लगभग हजारों साल लग जाता है। और इसी में ये जो बायोटिक मटेरियल होता है वो मिक्स होता है, और उसमें से बायोटिक मटेरियल क्या आता है, ह्यूमस था, जिसमें आपकी सूखी पत्तियां, गीली पत्तियां या फिर जो भी है, ब्रांचेस हो गए, डेड डिकेड ऑर्गेनिक मैटर, कोई मरा हुआ जानवर है या फिर कोई भी चीज हो सकता है, वेस्ट मटेरियल है, ये सब जाके क्या हो जाता है एक टाइम पे मिक्स हो जाता है। प्लांट्स हो गए, प्लांट्स के टुकड़े हो गए, मरे हुए प्लांट्स हो गए, डिकम्पोज हो गए, पानी हो गया, micro organism, even micro organism भी बहुत सारे मिट्टी वगैरह में होते हैं ना, तो वो सब उसके अंदर मिक्स हो जाते हैं और इसी चीज को ह्यूमस हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म के पार्टिसिपेशन के वजह से और साथ ही में एक प्रोसेस में बोलूंगा जिसको हम लोग बोलेंगे डिकम्पोजिशन के वजह से, क्योंकि देखो वेदरिंग ऑफ रॉक्स में जो पाउडर बना, मटेरियल जो पाउडर बना, उसके साथ ये ह्यूमस मिक्स हुआ, ठीक है ना, तो ह्यूमस मिक्स हुआ, उसमें बहुत सारी गंदगी थी, बहुत सारी माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्लांट्स थे, सड़ी हुई चीजें थी। माइक्रो ऑर्गेनिज्म होने की वजह से क्या हो जाएगा उसके अंदर डिकम्पोजिशन प्रोसेस शुरू हो जाएगा। एंड एक बार डिकम्पोजिशन प्रोसेस शुरू हो जाता है तो उसके अंदर एक समझ लो अलग टाइप का एक रिएक्शन होता है, एंड वो धीरे धीरे फिर कन्वर्ट कर देता है उसी चीज को किसके अंदर, soil के अंदर कन्वर्ट कर देता है। और इस तरीके से soil जो है तैयार हो जाता है। और उस soil के अंदर ऑर्गेनिक वेस्ट भी होता है, वाटर भी होता है, हीट भी होता है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं, प्लांट्स के छोटे मोटे टुकड़े भी होते हैं, लेकिन वो सब पूरा मिक्स होकर एक पाउडर जैसा मिट्टी बन जाता है जो कि हम लोग जानते हैं।
क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। चलते हैं आज के आखिरी टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है फैक्टर्स, जो हम लोग पढ़ रहे हैं। तो फैक्टर्स हमने पेरेंट रॉक फैक्टर पढ़ लिया, रीजनल क्लाइमेट फैक्टर पढ़ लिया, बायोटिक मटेरियल फैक्टर पढ़ लिया। अब चौथा जो फैक्टर है मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसको बोलते हैं हम लोग टाइम। अब टाइम का बहुत बड़ा वैल्यू है। अब जैसे कि मैंने आपको बोला कि टाइम का बहुत बड़ा वैल्यू इसलिए है, जैसे मैंने आपको बोला कि ये एक पत्थर से टूट के आ रहा है, रॉक से टूट के आ रहा है, soil बन रहा है, ठीक है। तो रॉक से क्या बन गया वो दोस्तों, soil बन गया। लेकिन समझ लो soil बन रहा है तो उसका एक लेयर होगा, एक थिकनेस होगा, समझ लो कितना मोटा soil बना। तो अगर एक एग्जांपल के तौर पे बात करूं, 2.5 सेंटीमीटर थिक soil का लेयर, ठीक है, 2.5 सेंटीमीटर थिक अगर soil का लेयर बनाना है या फिर आपका ये बन रहा है ऑटोमेटिकली, तो इसको लगभग लग रहा है दोस्तों थाउजेंड्स ऑफ ईयर, जो कि मैंने ऑलरेडी बात बोल दिया है आपको कि लगभग 1000 ईयर लग जाता है एक 2.5 सेंटीमीटर। 2.5 सेंटीमीटर कितना होगा, ज्यादा से ज्यादा इतना होगा, दिख रहा है आपको, यहां से लेके सिर्फ इतना, इतना थिकनेस ऑफ मिट्टी को जमा होने में, वेदरिंग ऑफ रॉक से टूट के पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट होके ह्यूमस के साथ मिक्स होके और soil बन जाने में लगभग उसको 1000 साल लग जा रहे हैं। यानी कि ये क्या है, टाइम ही तो है, ये क्या है, टाइम ही तो है। अगर एग्जाम्पल के तौर पे बात करूं, पत्थर टूट के गिर रहा है, उसका पाउडर मटेरियल बन रहा है और आपने 10 दिन के बाद ही वो सब कलेक्ट कर लिया, तो क्या उसको मैं soil बोलूंगा क्या? नहीं, उसको मैं soil बहुत नहीं बोलूंगा, क्योंकि उसके अंदर वो टाइम के हिसाब से डिकम्पोजिशन प्रोसेस नहीं हुआ है, और डिकम्पोजिशन प्रोसेस नहीं हुआ तो उसको हम प्रॉपर soil नहीं बोल सकते। यानी कि कहीं ना कहीं टाइम का एक बहुत बड़ा रोल है for the formation of the soil. Soil को बनने में हजारों साल लगते हैं तब जाके वो soil बनता है और उसके अंदर ह्यूमस मिक्स होता है, डिकम्पोजिशन प्रोसेस होता है, एंड जहां पे भी जाओगे उसका एक प्रोसेस होता है, ठीक है। तो जो लो जो टेम्परेचर होता है, जहां पे देखो एग्जांपल के तौर पे अगर बात करूं, कहीं कहीं पे आपको रेनफॉल ज्यादा देखने मिलता है, तो ऐसा कुछ इलाका होता है जहां पे हायर रेनफॉल है तो वहां पे टेम्परेचर भी बहुत ज्यादा होगा, तो उसी के वजह से जो soil का फॉर्मेशन होता है वहां पे थोड़ा सा फास्ट होता है। यानी कि कहीं ना कहीं टाइम का एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जहां पे रेनफॉल ज्यादा होगा वहां पे क्या हो जाएगा, soil का फॉर्मेशन थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा, क्योंकि वहां पे ऑटोमेटिकली उसको वाटर मिल रहा है बाकी चीजें जो है उसको फेवरेबल है वहां पे मिल रहा है। लेकिन जहां पे लो टेम्परेचर होता है, जहां पे टेम्परेचर कम होता है, जैसे बर्फ वाले इलाके लो टेम्परेचर जहां पे होता है और रेनफॉल भी कम होता है, तो वहां पे soil फॉर्मेशन जो होता है थोड़ा सा स्लोअर होता है। तो ये आपको एक चीज याद रखना है टाइम के हिसाब से, यानी कि जहां पे रेनफॉल ज्यादा है, जहां पे टेम्परेचर ज्यादा है, वहां पे soil फॉर्मेशन थोड़ा फास्ट होता है, जहां पे टेम्परेचर कम है, रेनफॉल भी कम है, तो वहां पे soil फॉर्मेशन थोड़ा स्लो होता है। ये दो चीजें आपको याद रखना है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। और नॉर्मली ह्यूमंस जो है soil का इस्तेमाल क्यों करते हैं, क्योंकि यार उनको एग्रीकल्चर करना होता है, खेती करना होता है, soil से बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, तो एग्रीकल्चर के लिए मेनली इसका इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही में अलग अलग टाइप के केमिकल फर्टिलाइजर, इंसेक्टिसाइड्स इसका इस्तेमाल करते हैं इस पर, ताकि और अच्छे तरीके से एग्रीकल्चर किया जा सके। एंड धीरे धीरे ये सब चीज़ और भी अच्छी तरीके से होते जा रहा है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा।
तो इसी के साथ दोस्तों फिर आज का लेक्चर हम समाप्त करेंगे, क्योंकि आज हमने बहुत इंपॉर्टेंटली और बहुत ही डिटेल में बहुत सारी चीजें डिस्कस कर ली है। बड़ा लेक्चर हो गया काफी ज्यादा, जिसमें हमने वेदरिंग ऑफ रॉक्स पूरा कंप्लीट कर दिया है कि क्या होता है वेदरिंग ऑफ रॉक्स, ठीक है। लेकिन आपको चिंता नहीं करना है, हम अगला लेक्चर यानी कि लेक्चर नंबर टू फटाफट से लेकर आ जाएंगे, जिसमें और भी ऐसी बेहतरीन चीजें जो है soil के बारे में हम डिस्कस करेंगे और आपको काफी ज्यादा और मजा आएगा और इस चैप्टर के बारे में सब चीज समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं कि आपको हर चीज क्लियर हो गया होगा। तो आप लोग को प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है, ये लेक्चर आपको कैसा लगा है। प्लीज अपनी राय और सजेशन जरूर से कमेंट करके दिखाना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज ये वीडियो को Like कीजिएगा दोस्तों एंड share कीजिएगा, ठीक है। फटाफट से शेयर करो अपने सारे फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, दोस्तों को शेयर करो एंड बताओ कितना बेहतरीन चैप्टर है, soil के बारे में कितनी नई नई चीजें आपको पता चली है कि कैसे बनता है soil, कौन से टाइप के soil होते हैं, ये सब चीज आपको पता चला है। तो शेयर जरूर से करना। एंड साथ ही में दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी subscribe कर देना। साथ में दोस्तों एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.